Okay students, now take out your English copy. सब अपनी जो है इंग्लिश की कॉपी टेक आउट कर लीजिए। अब हम जो है इंग्लिश की कॉपी का वर्क करेंगे। Open your copy. यहाँ तक की वर्किंग जो है आई होप सब स्टूडेंट्स ने कर ली होगी। ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश मैंने आपको वन टू थ्री तक करवाए थे। आई होप सबके टू टाइम्स जो है कंप्लीट हो गए होंगे। आज हम जो है इससे आगे वन टू थ्री के बाद जो है फोर फाइव सिक्स जो है अगेन आगे के थ्री वो इस पेज पे करेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो है firstly we have to do write date. To date is twenty four December two thousand twenty. Okay, अच्छा मैंने आपको पहले भी इस तरह मार्जिन ड्रॉ करके बताई थी, आज अगेन देख लीजिए। ये जो वन लाइन है इसको मिस कर दीजिएगा, छोड़ दीजिएगा और नीचे लाइन से सेकंड लाइन से यहाँ साइड पे जो है आप इस तरह मार्जिन ड्रॉ कर लीजिएगा कलर से, ठीक है। ऐसे आपको दिख रहा है ना, इस तरह मार्जिन ड्रॉ कर लीजिएगा। अब वर्किंग स्टार्ट करते हैं। चलें, हेडिंग हमारी जो है वही वाली शो होगी, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। राइट कीजिए मेरे साथ, T R A N S L A T E, translate. अच्छा देखिए मैम भी जो है स्पेलिंग को रीड करके ही वर्ड बनाती हैं, क्योंकि इस तरह क्या होता है, इस तरह जो है आपको किसी भी वर्ड की स्पेलिंग आसानी से ईज़िली जो है याद हो जाती है। आप पढ़ पढ़ के लिखेंगे तो आपको स्पेलिंग भी याद होती रहेंगी, आपके लिए बहुत इजी रहेगा, ठीक है। Translate one finger space I N space T O two, translate into one finger space English E N G L I S H English, last में फुल स्टॉप। ओके, अच्छा मैं आपको बता चुकी हूँ कि उर्दू में हम जो है लास्ट आखिर में ख़त्मा यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, और इंग्लिश में जो है हम फुल स्टॉप यूज़ करते हैं। ओके, अच्छा थ्री तक कंप्लीट कर लिए थे। आज हम स्टार्ट करेंगे चार से। उर्दू में जो है चार पाँच छः और इंग्लिश में फोर फाइव सिक्स। यहाँ लिखिए चार इस तरह, और पहले हम जो है उर्दू लिखेंगे। किस कैसे लिखेंगे, स्टार्ट करें मेरे साथ। ये थोड़ा सा गैप दे के लिखिएगा, मिलाइएगा नहीं बिल्कुल। ये मेरी किताब है। आखिर में ख़त्मा। ये मेरी किताब है। अब इसको ट्रांसलेट करना है इंग्लिश में तो किस तरह करेंगे? इसकी जो ट्रांसलेशन होगी वो होगी, यहाँ पे लिख लीजिए फोर, ठीक है। तो दिस, ये को किसे कहते हैं? ये यूज़ हो रहा है तो it means यहाँ पे दिस आएगा। This, T H I S, this, one finger space, I S is, one finger space, my, मेरी लिखा हुआ है। मेरी किसे कहते हैं? मेरी माय, my use करते हैं, M Y my, this is my. किताब को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बुक। तो वन फिंगर स्पेस दीजिए और राइट कीजिए B double O K book, last में फुल स्टॉप। देखिए उर्दू में ख़त्मा यूज़ किया था और इंग्लिश में फुल स्टॉप। अब लिखिए नंबर पाँच। नंबर पाँच है वो कार, वो कार काली क ली, काली है, ख़त्मा। वो कार काली है, इसको ट्रांसलेट करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे फाइव। अच्छा यहाँ वो यूज़ हो रहा है, वो के लिए क्या यूज़ करते हैं? दैट. क्या यूज़ करते हैं? दैट. तो यहाँ पे T H A T that.